है यहां पर मेरे जो डिकार्डर था में बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रहे थी तो गाइस मुझे आप फाइनली आप करने पड़ियों वाइस रिकारडिंग तो गाइस यहां पर यहां पर हम फटा फटा से सॉल्व करेंगे कोशन नमबर वन एक्सपेंड़ फूम नाइन थाउजन टू यहां पर हमाई थ्री डिजिट्स है इसकी जिगए पर हम जीरो लगा देंगे पहले हम इसकी फ़र्स डिजिट नाइन लिखेंगे अे इंड थैजिट्स हफें उनकी जीग के हम जीरो लिखेंगे एंड गाइस नेकस्ट फिर हम व्लेस लगा देंगे औड देशन पर हमारे हमते हैंड नेकस्त हम 7 रिन लगाइन रेसे गाइंड इन शॉम यहां पर हम लिखेंगे 200 and guys 1 में भी same ही work है यहां पर हम plus का निशान लगाएंगे फिर हम 10 लिख देंगे and then 8 के पीछे तो कोई digit ही नहीं है so guys यहां पर 8 का 8 ही आ जाएगा so guys आप next so guys आप 8 लिख यहां पर 8 लिख गया and guys आप next second question पर ध्यान देते हैं इसका भी बहुत सेम ही है same to same method है so guys अब इसे फटाफिक से solve करते हैं यहां पर subscribe कर देना फटाफिक से 3179 so guys इसमें हमें सेम ही solution करना है 3000 लिख देना है हमें and then हमें 300 लिखे फिर गाए 3000 लिखे फिर प्लस का निशान लगाना है सेम है so guys अब यहां से हम one and one को ठालेंगे and guys पीछे two zeros and फिर प्लस का माक लगाएंगे फिर seven के पीछे एक डिजिट है so हम यहां पर 70 लिखेंगे and guys next हम 9 लिख देंगे and guys numeral तो हमारा यह first हम तो solve होगा फटा फट से अब हम numerical forms करते हैं मतलब यहां पर number names में form लिखे हुए हैं इसे हमें numbers में convert करना है यह number names में लिखे हुए हमें numbers में convert करना है one thousand nine hundred forty five यहां पर हम लिख देंगे nine one hundred मतलब one thousand का one यहां पर nine hundred है तो nine आ जाएगा यहां पर 45 है यहां पर 45 आ जाएगा same as so guys अगर zero आगर किसी में hundred की डिजट पर कुछ नहीं आए बस just like one thousand ऐसे कुछ आ जाए so guys this condition में हम देखते हैं second sum को यहां पर हमने 45 लिख दिया and then हम second sum को देखते हैं seven thousand fifty two sum को हम कैसे करेंगे बहुत ही easy method है कुछ लोगों को नहीं बाप पाते है students को नहीं आपते हैं so guys इसी को मैं समझाओंगी easy way में so guys यहां पर seven thousand लिख रहा है तो हम seven लिख दिखेंगे okay and then hundred की प्लेस में तो कुछ भी नहीं है so guys इसलिए हम hundred की प्लेस पर क्या करेंगे zero लगा दिंगे and 52 है so guys हम 52 का 52 लिख दिंगे it is guys बहुत easy था यह so guys I hope guys आपको यह वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को like share and चैनल को सब्सक्राब कर देना and guys इसको एक बर टेस्ट बनाना इसका और फिर guys में कोई वीडियो सब्सक्राइब करना and guys आप मैं भी देखूं आपने क्यासर टेस्ट बना या so guys बंबर आफर है कभी नहीं मिलेगा बाद में इस हो guys फटा फट देख सब्सक्राब करो फटा फटा फट से and guys like and share जरूर करके जाना बाइबाइब कर दो